Have you ever felt, Are you listening, Damn So guys, यह है Sony का WIC200 earphone और यह जो है वो Bluetooth earphone है और इसका जो price है Amazon पे वो आपको 1899 रुपीज में मिल जाएगा यह मैं इसको unbox करने वाला और आपको बताने वाला हूँ कि इसमें क्या-क्या facilities मिलती है और यह value for money है या नहीं वह सारक कुछ है यहां पर model number देख सकते हैं WIC200 इसका model number है और इस साइड आप देख सकते हैं यहां पर फ्रेंट में ही वन यह का वारेंटी जो है आपको इसमें मिल जाता है और यहां पर आपको दिखाता हूँ इसके कुछ details इस साइड आप देख सकते हैं HD hand-free calling जो है वो आपको मिल जाएगा और यह जो earphone type-c supported तो type-c से आप इसको जो है वो चार्ज कर पाएंगे और यहां पर आपको वाइस असिस्टेंट का function मिलता है और 10 minute चार्ज कीजिएगो तो 60 minute का प्लेबेक टाइम आपको मिल जाता है यहां पर आप देख सकते हैं इस तरह का यह एर फून का box आता है और मैं इसको अंबॉक्स करकर दिखाता हूँ मैंने इसको पहले open कर रखा है मैं आपको बता देता हूँ कि क्या की आपको इसके box में मिलेगा तो सबसे पहले आपको earphone मिलेगा इस तरह से यह earphone है को हम साइ आपको ये अपने केबल के बारे में आपको जो आपको खुशा कर पाएंगे आपको टाइप सी एक बारे में यहां पर आप देख सकते हैं इसका जो डिजाइन है इस तरह के आपको आता है इस तरह से इसका जो design मिलता है आपको इसका magnet जो है वो बहुत ही weak है बिल्कुल भी work नहीं करेगा और यहाँ पर देख सकते हैं माइक दिये गया है inline और इस side आपको volume प्रेस जो है वो कम जादा करने का है और आप जो है वो इसको feel करके भी जो है सकते हैं आगे पीछे यह वो प्रेस किये रहना होगा और इस side आपको type c supported आपको मिलता है यह battery है और यहीं पर आपको type c port मिलता है इसमें आप जो है वो इसको चार्ज कर पाएंगे साउंड को quality जो है वो सही है बट जो bass थंपिंग होता है वो जो realme birds wireless में देखने को मिलता है और मी के जो wireless वाले earphone आते है उसमें जो मिलता है मी नेक बैंड में जो bass मिलता है वो आपको इसमें नहीं देखने को मिलता है अगर उससे compare किया जाए तो इसका sound quality है वो मैं आपको 10 में इसको 6 दूँगा और उसको 10 out of मैं 9 दूँगा so guys sound quality मुझे ज्यादा बहतरी नहीं लगा है और दो तिन दिमिरिट लगें फर्स इसका fitting मुझे सही नहीं लगा है इसमें magnet नहीं दिया गया है और यहां पर देख सकते हैं यह जो neckband है यह पीछे जो आप लगा कर इसको आप यूज करेंगे और बाइक यह सब पर अगर आपको feel नहीं होगा अगर heavy bass lover है तो आपके लिए यह earphone बिल्कुल ही नहीं बना है magnet जो हो बहुत ही मतलब low quality का use किया गया है तो उतना strong जो हो इसका magnet नहीं है और बाकी जो हो यह earphone सही है बट value for money मुझे यह जो हो नहीं लगा है one year का warranty आपको इसमें मिलता है और इससे आप यहाँ जो है कुछ control वी कर सकते हैं वह भी मैंने इसमें देखा है तो वह मैं आपको दिखा देता हूं कि क्या control कर सकते किस तरह से तो सबसे पहले तो यहाँ पर देख सकते हैं यह बीच मिल अप्रेक्ष करेंगे तो song आप away आउज होगा यहाँ देख सकते हैं और volume के लिए को song को आगे पीछे करना हो song को next करना हो या previous वाला song लगाना हो तो उसके लिए आप यहाँपर Complex कर NIकी कर चेंज हो गया और इससे पहले वाला song जो प्ले हो रहा तो उसको वापस लाओ कि मैनस वाला वह प्रेस करना हो था तीन सेकंड के लिए तो यह देखिए जो सॉंग है वह इससरे पहले वाला आ गया है ड्याकिसे जो है प्हर आप देखने को नहीं देखने को मिलेगा और यहां पर देख सकते हैं, नेकवेन के साइड आपको यह जो है वो एक अलग अलग सा जो heavy design होता है, वो नहीं मिलता है, यह काफी lightweight भी है, तो lightweight जिनको पसंद है वो यह purchase कर सकते हैं, इसमें magnet ज्यादे तो आप इस वीडियो को लाइक करें मैं चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी कोशन पूछन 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 तो नीचे कमेंट करें मैं एंसर जरूर दूंगा झाल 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 झाल